स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel में। आप इस चैनल के माध्यम से इतिहास की एक कड़ी देख पा रहे होंगे कि एक के बाद एक अलग-अलग टॉपिकों पर और एक क्रम में इतिहास का विवरण, इतिहास का अध्ययन आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। और आज की इस कड़ी में हम लोग Mauryan dynasty, Maurya Empire को देखने जा रहे हैं, मौर्य साम्राज्य को देखने जा रहे हैं। पहली बार भारत में ऐसा हुआ कि एक साम्राज्य स्थापित होता है और उस साम्राज्य के नीचे बहुत सारे छोटे-छोटे राज्य जो होते हैं वे एकत्र होते हैं। इसके पहले हम लोगों ने पिछले क्लासों में देखा था कि साम्राज्य भारत जो है वह अलग-अलग 16 महाजनपदों में विभाजित था और कुछ गणराज्यों में भी विभाजित था, जिसकी संख्या लगभग 10 की थी। तो 16 महाजनपद और 10 गणराज्यों में विभाजित था, परंतु मगध राजवंश में, मगध राजवंश के इतिहास में एक मौर्य राजवंश आता है जिसके छत्र छाया में लगभग पूरा भारत जो था प्रथम बार एक छत्र के नीचे एकत्रित हो चुका था। अर्थात इस साम्राज्य के अंतर्गत इसकी छत्र छाया में सारे जनपद जो थे, सारे महाजनपद जो थे वे इसके अधीन हुआ करते थे। इस प्रकार भारत में प्रथम बार एक साम्राज्य की स्थापना होती है जो इतना विशाल था कि इसकी जड़ें जो है वो भारतीय उपमहाद्वीप से बाहर भी फैली हुई थी। इसमें पाकिस्तान के अलावा अफगानिस्तान, ईरान वाला क्षेत्र भी इसमें शामिल था। तो आज हम मौर्य राजवंश की शुरुआत करते हैं और मौर्य राजवंश की स्थापना कैसे होती है हम लोगों ने यह पिछले क्लास में ही देख लिया था कि कैसे नंद वंश का अंतिम शासक घनानंद जो था वह बड़ा अत्याचारी हो गया था और उसने किसी राजकीय सलाह के मामले में अपने ही मंत्री, जिसका नाम कौटिल्य था, जिसे विष्णुगुप्त और चाणक्य के नाम से भी जाना जाता था, उसका अपने दरबार में, उसका राज दरबार में अपमान कर दिया था और उस अपमान का बदला लेने के लिए चाणक्य जो है वह राज्य से इस प्रतिज्ञा के साथ निकलता है कि मैं एक दिन घनानंद को नाश कर दूंगा और इस पूरे राजवंश को ही समाप्त कर दूंगा। और इसकी तलाश में वह निकलता है और उसे एक बालक दिखाई पड़ता है जो काफी होनहार और तेजस्वी जान पड़ता था। उसका नाम चंद्रगुप्त था और उसने चंद्रगुप्त मौर्य को शिक्षा दी और उसे एक चक्रवर्ती सम्राट बना दिया और उसने उसकी मदद से भारत के मगध साम्राज्य के नंद वंश का अर्थात घनानंद को पराजित किया और उस पर एक नए साम्राज्य मौर्य साम्राज्य की स्थापना करता है। अगर कौटिल्य की बात की जाए तो विष्णुगुप्त कौटिल्य जो था वह तक्षशिला का रहने वाला था और वह नंदों का मंत्री था। तो हम लोगों ने यह देख लिया कि चंद्रगुप्त मौर्य जो होता है वह इस वंश का संस्थापक था। चंद्रगुप्त मौर्य जो था वह मौर्य राजवंश या मौर्य साम्राज्य का संस्थापक होता है और गुरु चाणक्य की मदद से उसने नंद वंश को अपदस्थ करके सिंहासन प्राप्त किया और मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। और यह घटना लगभग 321 ईसा पूर्व के आसपास की घटना यह है। और इसकी जानकारी हमें विशाख दत्त की एक पुस्तक है मुद्रा राक्षस से प्राप्त होती है। और मुद्रा राक्षस तो होता है, मुद्रा राक्षस जो है वह बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानियों से भरा हुआ है ये। तो इसकी जानकारी, सिंहासन कैसे प्राप्त हुआ, यह इसकी जानकारी हमें विशाख दत्त की मुद्रा राक्षस से प्राप्त होती है। मुद्रा राक्षस एक पुस्तक का नाम है। और चाणक्य जो था नंदों का एक मंत्री था, वह तक्षशिला का निवासी था और वह अस्त्र शस्त्र का प्रकांड पंडित था, वह विद्वान था। ये सारी चीजें हम लोगों ने चर्चा कर ली। हमने मुद्रा राक्षस की बात की तो हम कौटिल्य के अर्थशास्त्र की भी बात कर लेते हैं साथ साथ। चाणक्य ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम जो था वह अर्थशास्त्र था और यह राजनीति से संबंधित है। और इसमें इस बात की चर्चा मिलती है कि चाणक्य ने चंद्रगुप्त के शत्रुओं के प्रति किस प्रकार की नीति अपनाई थी और उसने साम दाम दंड भेद इत्यादि के माध्यम से उसने अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त की। और इसके अलावे इसमें राज्य का पूरा प्रशासन कैसे चलाया जाता है इसकी जानकारी हमें इससे प्राप्त होती है। तो अगर चंद्रगुप्त के जीवन की बात की जाए तो चंद्रगुप्त का जन्म जो है वह बिहार के एक साधारण परिवार में 340 ईसा पूर्व के आसपास हुआ था और इसका जन्म स्थान जो माना जाता है वह बिहार के पिपली वन में हुआ था, ऐसा माना जाता है। हालांकि जैन ग्रंथों में इसे गोरखपुर के क्षेत्र वाला बताया जाता है और इसे क्षत्रिय कुल का माना जाता है, परंतु जैन ग्रंथ के अलावा जो अन्य ग्रंथ हैं, जो अन्य साक्ष्य हैं, उनमें इस बात का पता चलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो था वो साधारण कुल का था और, और यह शूद्र कुल में जन्मा था, अर्थात इसे नीची जाति का बताया जाता है और अधिकतर लोग जो होते हैं वे यही बताते हैं। हालांकि जैन ग्रंथों में इसके क्षत्रिय होने की बात इसलिए की जाती है कि एक तो एक राजा था और दूसरा इसने जैन ग्रंथ को अपना लिया था, अर्थात ये जैन धर्म, जैन धर्म को इसने अपनाया था। तो हम यह मान के चलेंगे कि यह एक साधारण परिवार का लड़का था और इसका पिता जो था उसके पिता का नाम चंद्रवर्धन या सूर्यगुप्त स्वार्थ सिद्धि थे और इनकी माता जो थी वह मुरा थी और यह नंदों की रनिवास में रहा करती थी, ऐसी जानकारी प्राप्त होती है। इसे यूनानी भाषा में सेंडोकोटस और एंडोकोटस भी कहा जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य को चंद्रगुप्त मौर्य को यूनानी भाषा में या लैटिन भाषा में सेंडोकोटस और एंडोकोटस भी कहा जाता है। अगर इनकी पत्नी की बात की जाए, चंद्रगुप्त मौर्य की दो पत्नियां थी, एक का नाम दुर्धरा है और दूसरा का नाम हेलेना या कार्नेलिया भी कहीं-कहीं देखने को मिलता है। दुर्धरा जो थी वह नंदवंश की रहने वाली थी, जबकि हेलेना जो थी वो हेलेना के बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे कि हेलेना जो होती, होती है वह यूनान के सेल्यूकस निकेटर की पुत्री होती थी। हम लोग इसके बारे में अभी अध्ययन करने वाले हैं। इनकी मृत्यु जो थी वह श्रवण बेलगोला में उपवास द्वारा हुई, जिसको संलेखन भी कहा जाता है। चूंकि मैंने बताया कि इन्होंने जैन धर्म की शिक्षा ली थी, जैन धर्म को अपनाया था, तो जैन धर्म में जैन धर्म में मृत्यु प्राप्त करने का एक तरीका होता है कि आप भूखे रहें, उपवास रखें और उपवास से अपने मृत्यु को प्राप्त करें। तो ये भद्रबाहु के नेतृत्व में दक्षिण भारत चले गए थे अपने जीवन के अंतिम क्षणों में चंद्रगुप्त मौर्य, और श्रवण बेलगोला जो कर्नाटक में पड़ता है वहां पे इन्होंने उपवास के माध्यम से, जिसे हम लोग संलेखन भी कहा जाता है, संलेखन पद्धति भी कहते हैं, उसके माध्यम से उपवास द्वारा ये अपनी मृत्यु को प्राप्त होते हैं। अब हम इनके चंद्रगुप्त मौर्य के, सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य की विजयों को देखेंगे। चंद्रगुप्त मौर्य जो था वह काफी शक्तिशाली बनकर उभरता है और उसके प्रधानमंत्री जो थे वो चाणक्य उसके गुरु थे और इन्हीं की शिक्षा में वह पला पढ़ा था और सारी युद्ध कलाओं को सीखा था।
इसने ऐसा, इसने पश्चिमोत्तर भारत में जो उस समय अव्यवस्था का काल था, राज्य छोटे-छोटे थे, तो उस समय अस्थिरता चल रही थी। जहां एक तरफ हम पूर्वी भारत की तरफ देखें, यदि हम भारत को, उत्तरी भारत को दो हिस्सों में बांट दें, पूर्वी और पश्चिमी, तो पूर्वी भारत वाला एरिया जो होता था जिस पर मगध साम्राज्य ये सब था, इधर क्या था कि मगध के, मगध के अधीन बहुत सारे राज्य जो थे एकत्र हो रहे थे और एक शक्तिशाली शासक मगध का शासक था। जबकि पश्चिमोत्तर भारत की, पश्चिम भारत की स्थिति जो होती है वह कुछ अलग होती है। वहाँ पे छोटे-छोटे राज्य होते हैं जैसे तक्षशिला, गांधार, सिंध, पंजाब, और ये जो होते हैं ये अव्यवस्थित रूप से फैले थे और आपस में लड़ाइयाँ करते रहते थे। इन्हें, इनमें कोई एक शासक जो था वह शक्तिशाली नहीं था जो इन सबको एक छत्र छाया में बांध सके। इसीलिए इसी काल में जब मगध जो होता है अपने साम्राज्य की विस्तार कर रहा होता है, उसी समय पश्चिमोत्तर भारत में बहुत सारी घटनाएं घटती है और यहाँ पे ईरान का शासक डेरियस, डेरियस, ईरान का शासक डेरियस जो होता है वह आक्रमण करता है और एक बड़े ईरानी साम्राज्य की स्थापना करता है। और इसी डेरियस, और इसको दारा बाहू भी कहा जाता है, और इसी डेरियस या दारा बाहू के बाद सिकंदर का आक्रमण होता है 326 ईसा पूर्व में। उसने इराक, ईरान और अफगानिस्तान को भी जीत लिया और यहाँ तक कि वह भारत के पश्चिम तट पंजाब और सिंध को भी जीत लिया था। और उसके बाद उसकी सेना जो है वह ब्यास नदी तक पहुंच चुकी थी, परंतु हुआ यह कि वह ब्यास नदी को पार नहीं कर पाया। तो डेरियस, डेरियस की सत्ता को उखाड़ फेंकने के बाद सिकंदर जो होता है वह खैबर दर्रे को पार करता हुआ भारत में पहुंचता है और वह सबसे पहले तक्षशिला के शासक से उसका सामना होता है जिसका नाम आम्भी था। और आम्भी जो होता है बिना लड़ाई के ही घुटने टेक देता है और उसके बाद वहां से वह सैनिक आपूर्ति करता है, धन दौलत लूटता है और उसके बाद वह आगे, आगे पंजाब सिंध पर पहुंचता है, पोरस के पास पहुंचता है और सबसे शक्तिशाली प्रतिरोध जो था उस समय पोरस के द्वारा होता है। और पोरस का राज्य जो है वह झेलम और चिनाब नदियों के बीच वाला क्षेत्र था, जिसे हम पंजाब वाला क्षेत्र कह सकते हैं।
हालांकि अगर बात की जाए पश्चिमोत्तर भारत में, मैंने बताया कि आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे और एक शासन के अधीन नहीं थे, इसमें कोई बड़ा शासक भी नहीं था। अगर ये चाहते तो आम्भी जो था, आम्भी और पोरस दोनों मिलकर सिकंदर का सामना कर सकते थे और उसको वहीं से भी खदेड़ भी सकते थे, परंतु इन्होंने क्या किया था कि इनमें असहमति नहीं थी और सिकंदर को एक एक करके इस राजनीतिक फायदा उठाते हुए जितना उसके लिए आसान था, उसने पोरस पर जब आक्रमण किया तो पोरस जो होता है उसका डटकर मुकाबला करता है। हालांकि पोरस हार जाता है, परंतु उसकी वीरता से सिकंदर भी प्रभावित होता है और उसका राज्य जो होता है उसे वह वापस कर देता है। और उसके बाद उसकी सेना जो होती है वह ब्यास नदी के पास पहुंचती है और वह ब्यास नदी को पार करके भारत के पूर्वी हिस्सा में पहुंचना चाहती है। तो वह इस पर आतुर था जीतने के लिए, परंतु उसकी सेना जो होती है वह काफ़ी हार हार चुकी थी, थक चुकी थी। और इसके अलावा यह भी कारण था कि उसने पूर्वी भारत में उस समय नंदों का शासन था, मगध साम्राज्य काफ़ी शक्तिशाली था, वहाँ हाथियों की एक विशाल सेना थी और कई सेनाओं की चर्चा हम लोगों ने पिछले क्लासों में भी कर लिया था कि उसकी सेना जो थी इस बात से भी थोड़ा सा भयभीत थी और वे मना कर दिया, साफ पूर्वी भारत में जाने से साफ मना कर दिया। और इस समय सिकंदर जो होता है वो बड़ा दुख होता है और कहता है कि मेरा विश्व विजय का जो सपना था पूर्वी भारत पर स्थापित करने का, पूर्वी भारत पर साम्राज्य स्थापित करने का, वह मेरा सपना आज मेरे अपनों ने ही तोड़ दिया। इस प्रकार वह वहां से लौट जाता है। यहाँ पे सिकंदर की कुछ चर्चा मिल रही है। सिकंदर जो होता है वह यूनान का रहने वाला था, उसका पिता का नाम जो था फिलिप था और 326 ईसा पूर्व में वह भारत पर शासन करता है। 326 ईसा पूर्व में वह भारत पर आक्रमण करता है और लगभग वह 19 महीना तक लगभग भारत में रहता है और उसके बाद वह वापस लौट जाता है। और जब वापस लौटता है तब भी वह छोटे-छोटे राज्यों को पराजित करता हुआ जाता है और लौटते हुए उसने अपने भारतीय राज्य को तीन गवर्नरों के अधीन छोड़ दिया, यूनानी गवर्नरों के अधीन छोड़ दिया था। उसके गवर्नरों में एक का नाम जो होता है वह सेल्यूकस होता है, दूसरा एंटियोकस होता है। और सेल्यूकस और एंटियोकस में बराबर प्रतिद्वंद्विता जारी रहती है, वे एक दूसरे को क्षेत्रों को हड़पने के लिए युद्ध लड़ते रहते हैं। इसमें क्या होता है कि सेल्यूकस जो होता है वह विजय हो, विजयी होता है और वह पूर्वी भारत की तरफ अपने साम्राज्य का विस्तार करने की चाह रखता है, परंतु उसका सामना मौर्य साम्राज्य के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य से हो जाती है और चंद्रगुप्त मौर्य का सामना इसके साथ होता है और सेल्यूकस जो होता है वह आखिरकार पराजित हो जाता है और पराजित होने के बाद इन दोनों में संधि हो जाती है। संधि हो जाती है और सेल्यूकस ने अपनी पुत्री हेलेना की शादी जो होती है वह चंद्रगुप्त से कर देता है और बदले में चंद्रगुप्त मौर्य जो होता है उसे 500 हाथी उपहार में देता है और यह घटना जो है लगभग 305 ईसा पूर्व की घटना है। और संधि अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य को काबुल प्राप्त होता है, कांधार प्राप्त होता है, हेरात और मकरान भी उसे प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य का विस्तार जो था, चंद्रगुप्त साम्राज्य का शासन जो था वो पश्चिमोत्तर भारत ईरान तक चला जाता है। पंजाब और सिंध पर तो ऐसे ही चंद्रगुप्त मौर्य ने पहले ही विजय प्राप्त कर ली थी। इस प्रकार इसका शासन जो होता है बहुत विस्तार कर लेता है। इसके अलावा इसमें बंगाल, बिहार, उड़ीसा जो भी है वो भी सारा क्षेत्र आता है और कहीं कहीं और इसने दक्षिण भारत पर भी विजय प्राप्त किया हुआ है। इसने पश्चिम भारत में भी, भी विजय प्राप्त हुआ है। इसका क्षेत्र जो था गुजरात के सौराष्ट्र तक था। और हम लोग देखेंगे कि सौराष्ट्र वाला क्षेत्र में एक सुदर्शन झील का भी निर्माण जो होता है यह चंद्रगुप्त मौर्य के आदेश के बाद होता है। जूनागढ़ के रुद्रदामन अभिलेख से यह जानकारी प्राप्त होती है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने गवर्नर पुष्यगुप्त को यह आदेश दिया था कि तुम एक झील का निर्माण कराओ और उसने एक झील का निर्माण कराया जिसका नाम जो था वह सुदर्शन झील था। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि पश्चिमोत्तर भारत, पश्चिम भारत, पूर्वी भारत और यहाँ तक कि उसने दक्षिण भारत पर भी विजय प्राप्त की थी।
मेगास्थनीज ने इंडिका लिखी जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजधानी पाटलिपुत्र में रहता था। और मेगास्थनीज जो था वह सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था जो पाटलिपुत्र में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में गया था। उसने पाटलिपुत्र के बारे में मुक्त कंठ से प्रशंसा करता है और यहाँ के प्रशासन के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ जो है वो अपनी पुस्तक इंडिका में बताता है। वह यह बताता है कि समाज जो था वह सात वर्गों में विभाजित था: दार्शनिक, कृषि, पशुपालक, शिल्पी, योद्धा और निरीक्षक और मंत्री। नगर का प्रशासन जो होता है वह छह समितियाँ करती थी।